हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो आज की क्लास में मैं एक और बहुत शानदार MAXIMA MINIMA की शॉर्ट ट्रिक लेकर आ गया हूं। बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चंस के थ्रू मैं आपको इसको समझाऊंगा। बहुत मजेदार शॉर्ट ट्रिक्स है। ये एक बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है, if x plus y equal to eight then the maximum value of x into y। आप लोगों ने ये क्वेश्चन जरूर देखा होगा, वर्ड प्रॉब्लम में भी इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। और इसको करने का तरीका क्या होता है आपका, x plus y eight दे रखा है तो p को आप x इंटू वाई मान लेते हो, कोई और वेरिएबल मान लेते हो, फिर x plus y, y की वैल्यू यहां पर पुट करते हो, फिर डिफरेंशिएशन करते हो, जीरो करते हो, वैल्यूज आती हैं x और y की अलग अलग, फिर इसमें पुट करते हो और आपका आंसर आता है। मैं आपको ऐसी शॉर्ट ट्रिक बताने वाला हूं जिसमें आपको पेन भी नहीं उठाना पड़ेगा। और वो क्या है शॉर्ट ट्रिक, ध्यान से समझ लो। x plus y equal to eight है बेटा, हमारे पास सिमेट्री है, ध्यान से देखो, x plus y, ये सिमेट्री मतलब x की जगह y डाल दूं, y की जगह x डाल दूं, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। x की जगह y डाला, y की जगह x डाला, कोई फर्क नहीं पड़ा। यानी यहां पे भी देखो ये भी सिमेट्री है, x into y, y into x। अगर यहां पर x into Y square हो जाता तो सिमेट्री नहीं होती, क्योंकि अगर x की जगह y, y की जगह x डालता तो y into x square हो जाता। Are you getting my point? तो जब भी हमारे पास सिमेट्री हो तो आपको एक काम करना है छोटा सा, x की जगह y मान लेना है। तो अगर मैं x की जगह y मान लूंगा तो यहां two x equal to eight आ जाएगा और x equal to four आ जाएगा। तो x four है तो ऑब्वियस है y भी फोर, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन आंसर। बिना पेन उठाए आप इस, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर दोगे। चलिए और क्वेश्चन भी देखते हैं। Maximum value of the product of two numbers whose sum is thirty six, यानी कि अगर नंबर्स हमारे पास थर्टी सिक्स हैं सम, तो उनका प्रोडक्ट हमें बताना है, ए इंटू बी बताना है। तो ऑब्वियस है सम पूछा है, प्रोडक्ट सम दे रखा है, प्रोडक्ट पूछा है, तो एटीन एटीन ले लूं, हाफ हो गया, तो एटीन एटीन थ्री ट्वेंटी फोर। भाई इसमें गलती मत कर देना, पता एटीन का स्क्वायर फोर ट्वेंटी फोर लिख दो, ठीक है, खत्म, बिना पेन उठाए। एक और क्वेश्चन देखते हैं। Sum of two positive number is p, if the sum of their square is minimum then they the number are. अगर उनका सम मिनिमम आ रहा है तो फिर वही काम करना है, किस कंडीशन में मिनिमम आएगा, दो नंबर है p, तो क्या लूंगा मैं, ऑब्वियस है p by two और p by two, that is the final answer. सारा सिमेट्री का खेल है, बात बनती जा रही है। Sum of two non zero number is four, sum दे रखा है four, then minimum value of sum of their reciprocal, यहां भी सिमेट्री है, जब सिमेट्री है तो वही काम करो, x plus वाई फोर है, टू टू डाल दिया, two two one by two plus one by two, answer कितना आ गया, वन आ गया, बिना किसी डाउट, बिना किसी कंफ्यूजन के।
X and y two variables and x y equal to one, then the minimum value of x plus y. अब की बार उल्टा हो गया, अभी तक हमें क्वेश्चन में दिया गया था x प्लस वाई और x इंटू वाई के बारे में पूछा था, अब x इंटू वाई दे दिया, तो यहां भी सिमेट्री है, x इंटू वाई वन है तो ऑब्वियस है मैं x की जगह वन डालू, x की जगह y डालू तो एक्स स्क्वायर वन हो जाएगा, तो x की जगह वन आ जाएगा, प्लस माइनस वन आता है पर x पॉजिटिव है तो x वन होगा, x वन है तो ऑब्वियस है y भी वन होगा, बल्ले बल्ले, तो वन प्लस वन यानी कि टू आंसर आ गया। अगर हमारे पास x इंटू वाई नाइन होता तो क्या करते, थ्री थ्री हो जाता, थ्री प्लस थ्री सिक्स आ जाता। Are you getting my point? X into y equal to one, then minimum value of x square plus y square. तो minimum value of x square plus y square क्या होगा? दोनों का प्रोडक्ट वन वन है तो ऑब्वियस है वन वन हो गया, वन प्लस वन यहां भी टू आ गया। आप लोग ये भी सोच रहे होंगे सर मिनिमम आ रही है, मैक्सिमम कैसे निकालेंगे, वो भी मैंने एक वीडियो में बता रखा है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उसकी ऐसी वीडियो क्वालिटी तो नहीं है, पुराना वीडियो है, पर उसको मैं दोबारा अपडेट करके आपको अपलोड करूंगा, पर जब तक आप उस वीडियो को देखो उससे भी काम चल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक गिवन है कि किस तरीके से मिनिमम और मैक्सिमम दोनों निकाल सकते हैं, ठीक है। एक्स इंटू वाई फोर है, सेम, अब तो आप चैंपियन हो गए जो मुझे लगता है, टू टू, तो यार two two plus two four, इसका ऑप्शन थोड़ा सा गड़बड़ा था, इसको मैं ऑप्शन चेंज कर देता हूं, तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है जी। चलिए ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, प्यारा सा क्वेश्चन है। और, और, और एक बात आपको बता दूं, ये आईआईटी एडवांस का क्वेश्चन है बेटा, ठीक है। आपको एग्जाम्पलर में भी दिखेगा, ये बोर्ड में भी आ सकता है, एनडीए में भी आ सकता है, बिट्स पिलानी में भी आ सकता है, जेईई मेंस और एडवांस दोनों में आ सकता है, और आपके स्कूल में भी आ सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा यार, देखते हैं आप लोग क्या आंसर इसका निकालते हैं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। यार कमेंट करके जरूर बताते रहो जो मैं आपके लिए वीडियोस बना रहा हूं, ये वीडियोस आपको कैसी लग रही हैं। और मैं आपके लाइव सेशंस भी ले रहा हूं फाइव थर्टी पी एम, जिसमें मैं आपको MAXIMA MINIMA करवाऊंगा मंडे को नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो कमेंट करके जरूर बताना और आंसर जरूर बताना, देखते हैं कौन बच्चा आंसर सही सही देता है। ओके बच्चों, bye bye, take care, wish you very all the best, thank you.